नमस्कार दोस्तों, यदि आप स्वयं या आपके कोई परिजन सरकारी नौकरी से सेवानिवृत्त होने के उपरांत पेंशन प्राप्त कर रहे हैं और पेंशन संबंधी किसी सेवा से परेशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए मार्गदर्शक का काम करेगा। आप इसके माध्यम से जान पाएँगे कि पेंशन संबंधी समस्या की शिकायत कैसे और कहाँ करनी है। तो चलिए और जानते हैं इसके बारे में। सबसे पहले इस सुविधा के बारे में जान लेते हैं। भारत सरकार के द्वारा सीपेन ग्राम्स अर्थात केंद्रीकृत पेंशन शिकायत निवारण और निगरानी प्रणाली प्रारंभ किया गया है। यह एक ऑनलाइन वेब सक्षम प्रणाली है, जिसे नेशनल Informatics Centre अर्थात NIC के द्वारा एवं department of pension and pensioners welfare के सहयोग से विकसित किया गया है। इसका उद्देश्य पेंशन संबंधी समस्या का जल्द समाधान दिलाना और शिकायतों की प्रभावी ढंग से निगरानी प्रदान करना है। इसके माध्यम से पेंशनर, Family Pensioner और सुपर सिटीजन पेंशनर अपनी समस्याओं का समाधान शीघ्र पा सकते हैं। अब जान लीजिए कि इसके माध्यम से किस किस प्रकार की सुविधाएँ प्राप्त कर सकते हैं। तो इसमें शिकायतों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, पंजीकृत शिकायत के लिए रिमाइंडर या स्पष्टीकरण भेज सकते हैं, शिकायत या अपील की वर्तमान स्थिति की जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं, शिकायत निपटान से संतुष्ट नहीं होने पर अपील भी कर सकते हैं और यदि इसकी कुछ खामियाँ या खूबियाँ लगे तो इस पर आप फीडबैक भी दे सकते हैं। अब बताते हैं कि सीपेन ग्राम सेवा को अवेल कैसे करना है। सबसे पहले गूगल पर जाकर सर्च कर सकते हैं। इसका दो तरीका है, या तो पेंशनर पोर्टल वेबसाइट या फिर सीपेन ग्राम्स के वेबसाइट। तो ये यदि आप पेंशनर्स के पोर्टल पर जा के माध्यम से जाना चाहते हैं तो इसका एड्रेस है pensioners portals dot G O V dot in slash और अगर सीपेन ग्राम के वेबसाइट से डायरेक्ट जाना चाहते हैं तो इसका एड्रेस है P G portal dot G O V dot in slash pension. इस वीडियो में मैं पहले ऑप्शन अर्थात पेंशनर पोर्टल वेबसाइट वाले एड्रेस को, मतलब pensioner portal dot G O V dot in slash को सर्च करके बताते हैं। तो इसको जब सर्च करेंगे तो आप देखेंगे कि इसका होम पेज ऐसा दिखाई देगा। यहाँ सीपेन ग्राम लिखे हुए लिंक को पुश कर दें।
अगला पेज आपको ऐसा दिखाई देगा। इस पेज पर चार ऑप्शन आप देख सकते हैं। मतलब अगर इंडिविजुअल है तो इसके लिए, पेंशनर एसोसिएशन है दूसरा इसके लिए, तीसरा अगर मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट या ऑर्गेनाइजेशन के लोग अगर इसमें इसको ओपन करना चाहते हैं तो इनके लिए तीसरा, और अगर कोई पेंडेंसी रिपोर्ट है चौथा ही है। लेकिन यदि आप यदि इंडिविजुअल पेंशनर को अपनी शिकायत दर्ज करनी है तो वे सबसे पहले वाले जो ऑप्शन को क्लिक कर दें। अगला पेज ऐसा दिखेगा। वहां लॉग इन योर ग्रीवांस वाले लिंक को प्रेस कर दें। अब इस पेज पर छह रेडियो बटन मिलेगा, civil, railway, posts, telecom, defence और एनपीएस। अब आप जिस डिपार्टमेंट से रिटायर हुए हैं उसके पहले वाले रेडियो बटन को दबा दें। यदि आपकी समस्या एनपीएस से जुड़ी हुई है तो अंतिम बटन दबा दें। यहां मैं सिविल वाले बटन को पुश करता हूं। उसके बाद कंटिन्यू वाले बटन को दबा दें। अगला पेज फॉर्म के रूप में ओपन होगा। इसमें सारी जानकारी डाल देने के बाद अपने ग्रीवांस को अधिकतम 4000 कैरेक्टर में टाइप कर दें और यदि आप चाहें तो अपना कोई डॉक्यूमेंट जो पीडीएफ फॉर्मेट में ही हो को यहां अपलोड कर दें। इसके बाद सिक्योरिटी कोड डालकर सबमिट बटन को पुश कर दें। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, जिसे बताए गए स्थान पर टाइप कर दें और वेरीफाई एंड सबमिट वाले बटन को दबा दें। इसके बाद आपका ग्रीवांस रजिस्टर हो जाएगा और इसकी जानकारी आपके ईमेल और मोबाइल पर भेज दी जाएगी। अब यदि आप अपने ग्रीवांस जो आप कर चुके हैं उसका रिमाइंडर या कुछ क्लैरिफिकेशन भेजना चाहते हैं तो फिर पहले वाले पेज पर चले जाइए और सेंड रिमाइंडर या क्लैरिफिकेशन वाले लिंक को पुश कर दें। अगले पेज पर आप अपना registration number, mobile number, security code डालकर सबमिट वाले बटन को पुश कर दें।
अगला पेज आपको ऐसा दिखेगा। वहाँ आप रिमाइंडर या क्लैरिफिकेशन में से एक रेडियो बटन को दबा दें, मतलब जो भी चाहते हैं। अगर रिमाइंडर देना चाहते हैं तो रिमाइंडर वाले बटन को, अगर क्लैरिफिकेशन वाले क्लैरिफिकेशन चाहते हैं तो क्लैरिफिकेशन वाले रेडियो बटन को पुश कर दें और उसके बाद दिए गए स्थान पर वांछित सूचना टाइप करके सबमिट वाले बटन को पुश कर दें। तो इस प्रकार आप रिमाइंडर या क्लैरिफिकेशन के बारे में जानकारी आपको मिल जाएगी। और इस प्रकार इसी तरह से आप ग्रीवेंस या अपील का स्टेटस जानने के लिए या फीडबैक देने के लिए या फिर अपील के बारे में जानकारी या सूचना प्राप्त करने के लिए बताए गए लिंक को क्लिक करके आगे की प्रक्रिया पूरी कर लें। अतः आप इस प्रकार पेंशन के संबंध में किसी भी समस्या की शिकायत का समाधान पा सकते हैं। मुझे विश्वास है यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार के अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को पुश कर दें। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।